डिफ्रिंट्ली एबल्ड जो हमारे अफ्राद हैं स्पेशली वो जिनके पास अपना कोई जरियाय मौश नहीं है जरियाय आंबल नहीं है और वो खुद कुछ नहीं कर सकते बेड रिडन है या घर से बाहर निकल कर वो जो अपना जरियाय मौश है वो नहीं रख सकते नहीं कमा सकते तो मेरी कोशिश यह थी कि हकूमत पंजाब उनके घर तक पहुंचे और उनको कुछ ऐसा उनके लिए करें कि वो किसी पर बोज़ ना बने अपने घरवान पर बोज़ ना बने इस माश्रे पे उनको यह फीलिंग ना हो कि हम किसी के उपर बोज़ है तो आज अलाग ताला को शुकर है कि वो दिन आया है कि हम हिम्मत कार्ड जो है वो देने जा रहे हैं पंजाब में 65,000 खसूसी अफराद को यह कार्ड जाए हो आज से मिनना शुरू हो जाएगा इन्शालत आलाग इस जेस्टर का क्या मतलब होता है अच्छा मैं इस स्थले में सुहेल शौकत बट साथ जो हमारे मिनिस्टर है सोचल वेलफेर के उनको उनके जो सेक्रेटरिय हैं जावेद अखतर मेमूद साथ उनको और बैंक अफ पंजाब ने हमारी इसमें मौबनत की है पी आई टी बी ने मौबनत की है फैसल आपका शुक्रिया काशित फारूक साथ जो पी आई टी बी से हैं जो इसके लिए स्पेशल नेने काम किया वेका शुक्रिया मैं सब का शुक्रिया दा करना चाहती हूँ सोलेल कहां बैठे हुए सोलेल अब आपकी जिम्मेदारी है कि हर महीने आप इंशूर करें कि इनको टाइम पे जो है वो पैसे तीन महीने के मिला करें और इनको कार्ड्स मिलें तमाम 55,000 के 55,000 जो अफराद हैं उन तक ये कार्ड ना सिर्फ पहुंचे बलके फॉरन इनको अक्टिवेट करें ये आपकी जिम्मेदारी है थैंक यू रैसे शाबाश आपने बहुत दर्दे दिल के साथ ये काम किया मैं बहुत खुश हूँ इस बात पे शाबाश ये जो हिम्मत कार्ड है मैं ये चाछती हूँ कि इस कार्ड को देखिए आपके अंदर और ज्यादा हिम्मत आए किए आप बहुत खुसी अफराद है खुसी हिम्मत रखने वाले अफराद है और हम सबसे ज्यादा हिम्मत रखने वाले अफराद हैं मुश्किलाथ के बावजूद रोज मर्वा की मुश्किलाथ के बावजूद सुवा दुपैर शाम आप एक तकलीफ में गजारते हैं उसके बावजूद आप अपनी हिम्मत अपने हाथ से नहीं छोड़ते आप होसला नहीं छोड़ते होसले का दामन नहीं छोड़ते मैं दोनों हाथों से आपको सलूट करती हूँ यह जो हिम्मत कार है यह जैसे मैंने आपको बताया कि पंजाब भर से 65,000 अफराद को हम शुरुआत कर रहे हैं और यह दो अरब 60 करोर का प्रोग्राम है लेकिन मैं आपके तवस्त से और यह जो अब मेरी टीवी पे अगर लाइव जा रही है यह तक्रीर तो मैं अपनी तक्रीर के तवस्त से पंजाब भर में जहां जहां मज़ूर अफराद है जिनकी माली हालत या इस काबल नहीं है कि वो अपने लिए खुद कुछ अर्न कर सकें और अपने घर वालों पर अपने रिष्टेदारों पर बोज नहीं बनना चाहते प्लीज आप वजीर आला पंजाब को लिखे आप अपने जो हमारा डिपार्टमेंट है सोशल वेलफेर का उसको लिखे हम इन्शाला आपको हम्मत कार्ड में इंकलूड करेंगे और हम्मत कार्ड में जो तीन महीं में के आपको सारे दस हजार रुपे मिलेंगे और ये बहुत थोड़ी रकम है लेकिन आपके लिए कुछ मुफीद ये थाबित होगी इन्शाला ताला इसलिए मैं पूरे पंजाब में दوبारा ये कहना चाहती हूं कि कहीं कोई खसूसी फर्द है जिसका नाम हम्मत कार्ड में नहीं है लेकिन वो तकलीफ में है और माली मौबनत चाहता है वो मुझे वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को लिखे इन्शाला ताला हम आपकी मदद के लिए आएंगे इसके रावा अगर आपको जो आला इसमारत होती है जैसे हेरिंग एड्स जिसको कहते हैं अगर आपको वील चेस चाहिए अगर आपको जो आपकी मसनुई आजा हैं अगर आपकी लिंब्स जो हैं वो काम नहीं करती हैं और आपको आर्टिफिशल लिंब्स की जरूरत है तो वो भी आप मुझे लिख सकते हैं इन्शाला ताला हम आपके घर पे उसको डिनिवर करेंगे मैं अपने तमाम जो खसूसी अफराद मेरे सामने तश्रीफ रखते हैं और जो मुझे सुन रहे हैं टीवी के जरीए मैं आप सब को ये कहना चाहती हूँ कि अगर कुद्रत की तरफ से आप पर कोई आजमाईश आई है कोई मुश्किल आई है तो दूसरी तरफ से अल्ला ताला ने आपको बाकी जो आपकी कॉलिटीज हैं बाकी जो आपकी सेंसेज हैं बाकी जो आपकी फैकल्टीज हैं उनको अल्ला ताला ने इस तरह मजबूत किया है कि वो एक मौमल इंसान से भी ज्यादा है اللہ تعالیٰ نے हر طرف سے آپ کو kompensate किया है और मैं ये भी आपको बताऊ कि ये जो आजमाईश है आपकी ये आजमाईश कम है ये मेरी आजमाईश जादा है ये हुकमरानों की आजमाईश जादा है और मैं इन्शाला ताला आपकी इस आजमाईश में आपके साथ हूँ जो मुझसे हो सका मेरा वादा है कि मैं जरूर करणगी इन्शाला ताला तो इन्शाला आपको इस कार्ड के जरीए अभी आपने देखा भी है आप दूसरे शेरों से भी यहाँ पर आएं हुए है मेरे भाई, बहन और बज़र्ग तो मैंने बात किये कुछ अफराद से स्पेशली वो बच्चा जो अभी यहाँ पर आया था और उसके बाजू नहीं थे, टांगे नहीं थी वील्चेर पर था मगर मैं बड़ी हैरान हूँ जब मैं कह रही हूँ कि अल्ला ताला ने आपको खसूसी और फाकल्टी दी हुई है जिस तरह बच्चा स्केच बना रहा था मुझे तो नहीं होता वो उस तरह का स्केच बनाना और नहीं हिरान थी कि वो किस तरह उसके हाथ नहीं थे लेकिन उसके चोटे चोटे जो बाजू थे वो किस तरह महारत से चल रहे थे तो ये उस चीज़ का सबूत है जिसकी मैंने अभी आपसे बात किये कि खुद्रत की तरफ से वो कॉम्पनसेशन होती है आपने किसी बंदे को अकेला नहीं छोगता तो इंशाला आपके घर पे इस कार्ड के जरीए आपको सारी दस हजार रुपे तीन महीने के मिलेंगे उससे आप अपना चोटा मोटा जो आपका खर्चा है या कुछ जो गुजारा है वो होगा इंशाला इसको 65,000 तक में इसको हम और बढ़ाएंगे तो इसलिए मैं कह रही हूं कि अगर आपको इसकी जरूरत है तो आप हमें काइंडली इस पे लिखें मैं ये भी आपको बताना चाहती हूं कि ये जो हिम्मत कार्ड है आपका ये आपका ट्रावल कार्ड भी बनेगा औरेंज लाइन जो मेट्रो है लहौर की लहौर मेट्रो बस मुलतान मेट्रो बस पाकिस्तान, मेट्रो बस, रावल पिंडी, इस्लामबाद वहाँ पर जब आप ये हिम्मक कार्ड दिखाएंगे तो आपको फ्री ट्रावल करने की अजाज़त होगी इंशालत आला पंद्रह अक्तूबर से आपका ये हिम्मक कार्ड है फूट फर थाट रखना चाहती हूँ और वो ये है कि मेरे जहन में ये सवाल अक्सर आते हैं आपके जहन में भी आते हैं और आने चाहिएं और जो लोग मुझे सुन रहे हैं उन सब को ये सवाल उनके दमाग में आने चाहिएं कि क्या वज़ा है कि जब ये मुल्क तरक्की करता है तो वो मुस्लिम लीग मून का दोर होता है क्या वज़ा है कि जब गरीब की मुस्तहक की दादरसी होती है तो वो मुस्लिम लीग मून का दोर होता है क्या वज़ा है कि आपकी जो economy है आपकी जो महिशत है वो तरक्की करने लगती है तो वो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है जहां पर सड़कें बनने लगती है तो वो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है कि जब overhead bridges, under passes, metro, bus, orange line और जो अवान की सफरी सहुलियाद को देखा जाता है तो वो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है कि जब motor based बनती है, express ways बनती है, ring roads बनती है, सड़कें बनती है, infrastructure बनता है तो वो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है, सबसे जरूरी बात, क्योंकि आज हर शक्स उससे मतासर है specially जो ये फ्राद मेरे सामने बैठे है क्या वज़ा है कि जब मेंगाई नीचे जाती है और तेजी से नीचे जाती है तो वो सिर्फ और सिर्फ अला के फजल से Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है कि जब रुपया मुस्तेकर होता है तो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है कि जब बिजनस जो है कारवार थ्राइब करता है तो वो Muslim League Moon का दार होता है क्या वज़ा है कि जब मुल्क और पाकिस्तान की बात होती है पाकिस्तान के बारे में सोचा जाता है पाकिस्तानियत उबर के आती है तो मैं मुस्लिम लिग मून का दोर होता है मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपके भी जेबों पे ये बोज परता होगा 38% 38% जो है महंगाई थी पिछले 4-5 साल ना एहली ना लाइकी की वज़ा से और क्रिमिनल नेगलिजिंस की वज़ा से महंगाई 38% पे थी रोटी 25 रुपे की मिलती थी आज अल्लब ताला के फजलो करम से ये कोई मोज़ा है कि आज महंगाई 38% से 6.9 पे आ गई और मैं आप सबसे सवाल करना चाहती हूँ आप बुज़ावाला से तश्रीफ लाएं आप नारवाल से कुछ लोग तश्रीफ लाएं मैं पूछती हूँ कि रोटी जो है आज से साल पहले रोटी की कीमत क्या थी 25 रुपे रोटी की कीमत थी आज रोटी की कीमत क्या है बारा रुपे तेरा रुपे क्या वज़ा है और आज किसका दोर है आज अल्ला के फजल से मुस्लिम लीग मून का दोर है तो मुस्लिम लीग मून के पास कोई जादू की चड़ी नहीं है कि मुस्लिम लीग मून वो चड़ी गुमा देती है और अचानक हर तरफ तरक्य होने लग जाती है उसकी एक वजाए मुस्लिम लीग मून जब भी हकूमत में आती है इस मुल्क के बारे में सोचती है मुसलिनी गनून जब भी हकूमत में आती है कौम के बारे में सोचती है मुसलिनी गनून जब भी हकूमत में आती है अलाम की असानी के बारे में उसकी असाइश के बारे में सोचती है उनकी तालीम के बारे में सोचती है उनकी सिहत के बारे में सोचती है उनकी सर्फों के लिए सोचती है, उनकी सफाई के लिए सोचती है मैं पूरा दिन दफ्तर में बैठके ये चीज़ मॉनिटर करती हूं कि आपकी महलों की सफाई हुई है के नही हुई आपकी सर्फों की सफाई हुई है के नही हुई सुबह उठके रेट्स चेक करती हूं कि आलू प्यास टमाटर आटा रोटी का क्या रेट है और अभी कल मुझे पता चला है मैं देख रही थी कि खैबर पुखतून खा में फिर रोटी की कीमट जो वो 25 रुपे हो गई क्योंकि किसी कोई देखने वाला नहीं है खैबर पुखतून का के अवाम के लिए भी मेरा दिल धड़कता है बाकी सुखों के अवाम के लिए भी मेरा दिल धड़कता है मैं पाकिस्तानी पहले हूं पंजाबी बाद में हूँ लेकिन अगर सही माइनों में मैं किसी को मफलूज कहूं जो जेनी मफलूज हैं, जिसमानी मफलूज मफलूज नहीं होता जो जेनी मफलूज हैं वो ये लोग है जिनको जिन से ना काम होता है ना किसी को करने देते है जिनका काम ही है, इनतशार करो, घराओ, जलाओ अब मैं यहाँ पर आपकी खिदमत में मस्रूफ हूँ हर रोज एक निया तमाशा, एक निया ड्रामा खड़ा हो जाता है मुझे कोई फर्रक नी पढ़ता, लगे रहो लेकिन अवाम की खिद्मत में खलल आता है और ये वो लोग समझ सकते हैं जिनके दिलों में अवाम का दर्द है आप माशरे पे बोज नहीं हैं वो लोग हैं इस माशरे पे इस धर्दी पे बोज जिन्होंने अवाम के लिए जिन्दगी मुश्किल बनाई हुई जो रिसोर्सिस जो आपके पास खैबर पक्तून खा में अल्ला ताला ने आपको दिया हुआ है आपको वो अवाम की खिद्मत के लिए इस्तमाल करना चाहिए ना कि दूसरे सूबे पे हमला करने के लिए ये जो पैसा आप खर्च रहे हैं पंजाब पे हमला आवर होने के लिए ये खैबर पक्तून खा के अवाम की अमानत है ये जो 20,000 शेल्ज आपने चलाएं हैं पंजाब पुलीस के उपर ये शेल्ज आपको दिये गए थे ये आपने लिये होंगे law and order maintain करने के लिए law and order situation क्रियेट करने के लिए आपको वो शेल्ज नी दिये गए दूसरे जोबे की पुलीस के ओपर बरसाने के लिए जी सतरा खैबर पक्छा हमारा है, इसदरा पंजाब भी आपका है यहां पर बहुत पंजाब के अंदर हर बाजार के अंदर खैबर पक्छां से आई हुए लोग हैं जो अपना कारुबार कर रहे हैं आप ना सिर्फ पंजाब के ओपर ये बार बार हमला करते हैं बत आप उनके ओपर हमला करें जो खैबर पक्तून खा की बुरे आला चोड़कर आज पंजाब में कारुबार कर रहे हैं तो ये जो कभी मैं अकसर टिवी पे देखती हूं उनिसली मुझे मेरी मेरा दिल ये बात नहीं मांता कि किस तरह कोई इतना बदर क्रिमिनल सोच हो सकती है कि जो रेस्क्य 1122 की गाड़ी आए उनका क्या काम है उनका काम है कि जो तकलीफ में मुबतला लोगे उनको बहां से निकाल कर उनको सेफटी तक पहुंचाएं उनको खेबर पख्टून खा कि जलूस में लाया जा रहा है पंजाब पे हमला आवर होने के लिए फायर ब्रिगेड्स का काम है कि वो कहीं खुदाना खास्ता आग लगती है उसको बजाएं उनको लाया जा रहा है पंजाब के अंदर हमला आवर होने के लिए सरकारी अफसलों का काम है, सरकारी एहलकारों का काम है काम करना, अवाम के लिए दिन रात उनकी खिद्मत करना उनकी लिए मनसूबे बनाना, उनको डिलिवर करना, उनकी खिद्मत में हाज़र रहना आप सरकारी मुलाजमین का एक जनूस ले कर आकर पंजाब के नुट अबर होते हैं तो पंजाब पंजाब तो यह नहीं होने देगा क्यूंके पंजाब जो है न वो दैशर गर्दी पे नहीं चलता पंजाब किसी तरीके पर किसी law and order situation पंजाब में जो है create करना ये इतना असान काम नहीं क्योंके पंजाब किसी काइदे और कानून के तहर चलता है पंजाब में कानून है कानून पे अमल दरामद है तो मुझे तो अलहमदलल्ला पंजाब की और पंजाब के अवान की अफाज़त अच्छी तरह करनी आती है तुम अपनी फिकर करो मेरा भी दिल करता है कि जो खैबर पख्टून खा में आपको पता है आज मैं आप सब के सामने बता रही है मुझे लोग लिखते हैं खैबर पख्टून खा से जो बच्चे स्पोर्ट्स में जो नौजवान स्पोर्ट्स में एकसेल करते हैं वो मुझे लिखते हैं खब लिखते हैं कि हमारा तालग खेदर पक्तून खा कि फलाँ शहर से हैं और हम फलाँ स्पोर्ट्स में एक्सेल करते हैं लेकिन हमारी हुकूमत हमारा हाथ में पकड़े वह आपकी हुकूमत आपका कैसे हाथ पकड़ सकती है वह तो पंजाब पे हमला करने के लिए तयार बैठी होती है हर वक्त ये नीन कैसे आती है मुझे तो राप को नीन ना आए अगर मैं ये समझू कि जो अवाम का पैसा है उसको मैं अपनी सियासत चमकाने के लिए खर्च कर रही हूँ तो जिन्दगी तो खतम हो जानी है एक दिन आएगा जब आपको ये जवाब देने पड़ेंगे बहुत बहुत बड़ा हुकमरान का जो हिसाब किताब है वो बहुत बड़ा होता है वो आपको पता चलेगा जब आपका हिसाब किताब शुरू होगा जो हुकमरान बनरात अवाम की खिर्शित तो